गुड मॉर्निंग एब्रिवन और विल्कम बैक टो दाना पानी रेस्पी जब हम बोल रहे हैं कि ये ओट्स रेस्पी है तो इसमें सिर्फ ओट्स ही होना चाहिए बात में जाकर इसमें आटा या सूजी मिला देना तो चीटिंग है ना खेर ये बाते जाने दीजिए चलिए मैंने अपने बेटे से पूचा आज टिफिन में क्या दो तो वो बोला ममी बर्गर दे दो नूडल से दो अच्छा छोड़ो ये सब पास्ता ही दे दो उसमें खूप सारी सबजियां डाल देना तो इसी बहाने में सबजी भी खालूँगा मैंने सोचा सबजियां तो तुम खालोगे पर थोड़ी सी सबजी खिलाने के लिए क्या मैं तुम्हें कैमिकल और प्रिजर्वेटिव से भरा हुआ पास्ता खिला हूँ सिर्फ हम वेट लॉस से ही जोड़के देखते हैं पर क्या हमें पता है कि ओट्स में बहुत सारे एंटि आक्सिदेंस होते हैं और वो हमारे हार्ट हेल्थ के लिए कितना अच्छा होता है इस ओट्स के आटे को आप एर टाइट डिब्बे में स्चोर करकर एक महीने तक अराम से यूज़ कर सकते हैं तो ये एक कटोरी मेरे ओट्स का आटा रेडी है अब मैंने यहाँ पर पतीला लिया है इसमें मैं उतना ही पानी डालूँगे जितना मैंने ओट्स का आटा लिया है अगर एक कटोरी आटा है तो एक ही कटोरी इसमें हमें पानी डालना है इसमें हम डाल देंगे एक चुटक नमक जब यह बहुत अच्छे तरीके से बॉइल होने लगे इसमें बबल्स वरने लगें उस समय हम गैस टब को धीमी आज पर कर देंगे और इसमें ओर्स का आठा डालेंगे आठा डालकर इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे ढ़कर हम इसे 5-10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनट के बाद हम आठे को निकाल लेंगे और हातों को सिर्फ थोड़ा थोड़ा गीला करके इसे अच्छे तरीके से 5 और मिनट के लिए गूंद लेंगे बहुत ज़दा पानी आपको यूज नहीं करना है अपने हातों को सिर्फ हलका सा गीला करिएगा और आठे को गूंद जाएगा 5 और मिनट के लिए इसे अच्छी तरीके से हम गूंद लेंगे 5 मिनट के बाद गें आठा एकदम सॉफ्ट हो जाएगा बिल्कुल गेहूं की आठे की तरह और आपको पता है इस आठे से अगर आप रोटी बनाएंगे तो वो रोटी एकदम फुली फुली बनेगी आपके गेहूं की रोटी की तरह अब चकले पे मैं थोड़ा सा ओट्स का आठा स्प्रिंकल कर रही हूं और अच्छी तरीके से इसकी बॉल बना रही हूं इसको हमें ऐसे लंबा सिलिंड्रिल शेप में कर लेना है इसके बाद इसे कट करके इसकी चूटी चूटी बॉल बनानी है अगर आपको डारेक्ली चूटी बॉल बनानी है आठे से तो वो भी आप बना सकते हैं अब हम एक फोक ले लेंगे इस पे हम आठे की चोटी सी बॉल को प्रेस करेंगे और फिर उसे फोल कर लेंगे तो आपका पास्ता रेडी होता जाएगा आप चाहें तो किसी और शेप के भी पास्ता बना सकते हैं बॉल्स एकदम छोटी छोटी लीजेगा और एकदम पतली पतले से पास्ता बना कर रेडी कर लीजेगा आप चाहें तो डायरेक्ट आटे से चुट चुटी बॉल्स बनाईए और फिर फोल्क पे लगा कर पास्ता रेडी करते जाएए तो अभी हमारे पास्ता रेडी हो चुका है गैस पर मैंने एक पतीरा लिया है और इसमें मैं पानी बॉल करने के लिए रख रही हूँ क्योंकि हम इस पास्ता को स्टीम करेंगे अब मैंने यहाँ पर एक छन्नी ली है, छन्नी हर किसी के घर में होती है इसमें अभी हमने जो पास्ता रेडी किया है उसको रख देंगे पानी में अभी बहुत अच्छे से बॉयल आने लगा है इस समय हम इस छन्नी को उठाकर पतीले के उपर रख देंगे और ढग कर इसे कम से कम 12 मिनट के लिए मीडियम आज पर स्टीम होने देंगे जब तक पास्ता स्टीम हो रहा है तब तक हम इसकी वेजिस कट करके रेडी कर लेते हैं इसके लिए मैं यूज करूंगी आधी कैरेट, आधी शिमला मिर्च और एक छोटा प्यास आप चाहें तो हरी मिर्ची यूज कर सकते हैं पर अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्ची को आप स्किप कर दीजेगा आपको सभी सबजियों को एकदम बारीक पतला पतला कट कर लेना है अभी 12 मिलिट हो चुके हैं इस समय गैस टब को हम बन कर लेंगे और अपनी जो पास्ता है उससे निकाल कर अलग रख लेंगे पास्ता अभी हमारा अच्छे से पक चुका है इस समय हम उससे प्लेट में निकाल कर अलग रख देंगे ठंडा होने के लिए इस बात का ध्यान रखना है जब आप पास्ता को मिक्स करेंगे उससे पहले पास्ता बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका होना चाहिए ये जो स्टीम पास्ता है इसे आप एक रात पहले ही बना कर फ्रिज में रख सकते हैं और नेक्स जे सिर्फ पांच मिनिट में आपकी डिश रिडी हो जाएगी यहां मैंने दस कलिया लेसुन के लिए है तो पास्ता में लेसुन का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसे हम अच्छी तरीके से बारिक बारिक चॉप कर लेंगे कड़ाई में अभी मैं एक बड़ी चमच सरसो का तेल डाल रही हूँ आप अपनी चॉइस का कोई सा भी ओईल यूज कर सकते हैं तेल जब अच्छे से गरम हो जाएगा उस समय हम इसमें डाल देंगे लेसुन और हरी मिची अब इसे सिर्फ आधे मिनिट के लिए अच्छे तरीके से सौटे कर लेंगे गैस टब को आप हाई फ्लेम पे रखेगा इसी नूडल्स और पास्ता इन सब में सब्दियों को हाई फ्लेम पर ही पकाते हैं अब मैं इसमें सारी सब्दियां एक साथ ही डाल दूंगी और इसे हाई फ्लेम में सौटे करूंगी इसके लिए आप कंटिनूसली सब्दियों को स्टर करते रहेगा ताकि वो जले नहीं दो मिनिट के लिए हाई फ्लेम पर हम इसे सौटे करेंगे यूकि सब्दियों को हमें क्रंची रखना है और सौगी नहीं सब्दियां भी क्रंची हो चुकी हैं इस समय मैं इसमें डेट छोटी चमच मेयोनीज में डाल रही हूँ और साथी साथ देट छोटी चमच में इसमें टोमेटो कैचप डालूँगी इस समय गैस फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और लो फ्लेम में अच्छी तरीके से हमें से मिक्स कर लेंगे फास्ता में काली मिर्श का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो इस समय हम इसमें डाल देंगे काली मिर्श आपको जितना तिखा खाना है उस साथ साथ इसमें काली मिर्श डाल सकते हैं साथी साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट इस बात का ध्यान रखना है कि कैचप में भी सॉल्ट होता है इसे अच्छी तरीके से हम mix कर लेंगे और आधे मिनिट के लिए इसे saute कर लेंगे पास्ता जो हमने ठंडा होने के लिए रखा था वो भी अभी ठंडा हो चुका है अब हम इसमें वो पास्ता डाल देंगे इस बात का ध्यान रखना है कि पास्ता को पहले अच्छे तरीके से ठंडा होने देना है उसके बाद ही आप इसको इसमें मिलाईएगा इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजे और सिर्फ दो मिनट के लिए ठक कर इसे पकने दीजे ताकि जो आपका पास्ता है वो अच्छे तरीके से सॉस को एब्सॉब कर ले और अच्छा फ्लेवर ले ले तो अभी हमारा पास्ता पूरी तरीके से रेडी है इस समय गैस्ट अपको हम बंद कर देंगे और क्योंकि मुझे हरा धनिया पसंदे इसके लिए मैं थोड़े से हरे धनिया से इसको गानिश कर लूँगी आप चाहें तो यह स्टेप स्किप कर सकते हैं यह यमी यमी पास्ता खा के मेरे बच्चे तो एकदम खुश होगे उन्होंने मुझे खा ममी तुम तो कितनी अच्छी हो हमें पास्ता देती हो thank you so much मैंने भी उनसे कहा कि बेटा आप जब भी पास्ता खाने का मनो तो मुझे बताना मैं आपको आराम से बना के दूँगी और खूब सारा पास्ता खाओ क्योंकि मुझे पता है इसमें ना सिर्फ सबजिया है बलकि इसमें oats भी है जो कि भरपूर है vitamins और micronutrients से आप भी रेस्पी प्लीज ज़रूर ट्राइ करिएगा और आपका पास्ता कैसे बना मुझे अपना feedback कमेंट सेक्शन में लिख कर बताईएगा Thank you